हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Archana. Welcome to my channel Foodship. आज मैं बना रही हूं besan ka chilla. हेल्दी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आइए बनाते हैं इसे। इसे बनाने के लिए एक मिक्सिंग बोल में एक cup Besan ले लें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच नमक, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दें, आधा छोटा चम्मच Chat masala powder. अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन एट्थ छोटा चम्मच Baking soda यानी कि मीठा सोडा। इसको डालने से क्या होता है ना कि ये बहुत ही सॉफ्ट और अच्छा बनता है। अगर आप Baking soda नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसमें एक से डेढ़ चम्मच तेल डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालें और एक फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार कर लें। ये ध्यान रखें पानी हमने एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालें ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़ें। सब्जियों को डालने से पहले इसको पानी डालकर अच्छी तरह मिक्स कर लें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो हरी मिर्च बारीक करके, आप इसका पेस्ट करके भी डाल सकते हैं। और आधी कटोरी या तीन से चार चम्मच बारीक कटा हुआ धनिया, एक छोटा टमाटर और एक छोटा प्याज एकदम बारीक करके डाल दें। बस इसमें मैंने इतनी चीज़ें डाली हैं। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा गाजर और पत्ता गोभी भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। बस इसमें मैंने इतनी चीज़ें डाली हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं इसे बना रही हूँ ताकि आपका जब मन करे ऐसी चीज़ खाने का ना, हेल्दी चीज़, तो आप फटाफट से बनाकर खा सकते हैं। तो बस ये कंसिस्टेंसी आप देख रहे हैं, ऐसा ही बैटर हमने तैयार करना है। ये बैटर तैयार हो चुका है। अब एक तवा गरम करें और उसके ऊपर लगा दें घी इस तरीके से। तवा अच्छी तरह गर्म हो जाए उसके बाद ही हमने उसके ऊपर घी या तेल लगाना है। मैं घी में बना रही हूँ, आप इसे ऑयल जो भी आप खाते हो ना उसमें बना सकते हैं। एक कलछी भरकर इसके ऊपर बैटर इस तरीके से डाल दें और जितना पतला आप फैला सकते हैं उतना पतला आप फैला दें। इतने बैटर में आप छः चीला आराम से बना सकते हैं। बस अच्छी तरह मैंने फैला लिया है। अब मैं इसे कवर कर रही हूँ दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पर। आप इसे बिना कवर किए भी बना सकते हैं, लेकिन कवर करने से क्या होता है ना, ये बहुत ही जल्दी बन जाता है। ऊपर का हिस्सा भी अच्छी तरह सूख जाता है, उससे हम जल्दी से इसे पलट सकते हैं। हल्का सा इसके ऊपर घी लगा लेते हैं और दूसरी साइड के लिए पलट देते हैं। बस ज़रूरत लगे तो आप इसके ऊपर एक बार फिर से घी या तेल लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं थोड़ी देर बाद आप देखेंगे बहुत ही अच्छी तरह ये पककर तैयार हो गया है। तीन से चार मिनट ही लगता है इसको, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है बनने में और खाने में ये बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बस एक besan ka chilla बनकर तैयार हो चुका है।
इसी तरीके से बाकी के सारे चीले बनाकर तैयार कर लेंगे। इतने बैटर में मैंने छः चीले बनाकर तैयार किए हैं। इसे आप पराठे के साथ, ब्रेड के साथ या इसी तरीके से चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, share करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और हाँ, अपना आप बहुत सारा ख्याल रखें क्योंकि अभी जो समय चल रहा है उसमें आप हेल्दी खाएं, अपना हाथ बार बार साबुन से धोते रहें, घर पर रहें और सुरक्षित रहें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.